प्राइम टीवी सच साहस सरोकार बहुत बहुत स्वागत है आपका प्राइम टीवी के खास कारण में जैसा कि सर आज के 20 साल पहले थाई राइड और कई ऐसी बीमारियां है जो नहीं होती थी और आज के दौर में बहुत तेजी से बढ़ रही है क्या कारण है बिल्कुल आज के समय में हम लोग देख रहे हैं जो व्यादियां 20 साल पहले जिनका नाम भी नहीं था आज वो बहुत आयतायत में पाई जा रही है उसके पीछे कारण क्या है हम लोग के जीवन में तीन चीजे बताई गई है जो लाइफ के उपस्तम है आहार निद्रा और ब्रम्हचर लेकिन हम लोग क्या उसको कहा तक पालन कर पा रहे हैं ये बहुत माइने रखता है सरप्रथम जो पहले आहार की क्वालिटी थी और अभी जो आहार की क्वालिटी है दोनों में जमीन आस्मान का फरक हम लोग देखना है पहले आहार जो था वो सीजन के अकॉर्डिंग जो अविलिबिल्टी थी उसको हम लोग सेवन करते थे लेकिन अभी क्या है कि जो sižen का फल नहीं है जो sižen की सबजीया नहीं है वो भी आज जो है हर समय available रहती है और उनके सेवन से क्या होता है जो शरीर के हमारे धातू है दोश है वो क्या होते हैं कि disturb होते हैं जिस समय रहते हुए अगर ध्यार ना रखा गया तो वो बिमारी में कनवर्ट हो जाते हैं जैसे PCOD, PCOD जो है वो महिलाओं में बहुत ज़्यादा पाई जा रही है इनके तमाम पेशन्ट हम लोगों को रोज आयत में देखने को मिलते हैं PCOD में समस्या क्या है कि वो मांसिक एक व्यादी है जो धीमे धी में चल करके शारिरिक व्यादी में कनवर्ट हो जाती है आईरविद में बताया भी गया है कि यदि कोई मांसिक व्यादी जादा दिन तक रहती है तो शारिरिक व्यादी में कनवर्ट हो जाती है इसके लिए हम लोगों को विशेश रूप से ध्यान रखना चाहिए कि जो आहार हम ले रहे हैं, जिस समय ले रहे हैं, क्या वो सही है? यदि वो सही है, तो हम लोगों को कोई भी रोग उत्पन नहीं होना चाहिए क्योंकि आयरवेद एक ऐसी विधा है, जिसमें प्रिवेंटिव और क्यूरेटिव दोनों प्रकार की विधाये जो है उत्पन है तो प्रिवेंटिव ट्रीटमेंट के लिए भी जिनको रोग ना हुआ हो और रोग होने से बचना चाहते हैं उनके लिए भी बताये गया है कि हम लोगों को समय समय पर अपना जाच कराना चाहिए और जो शरीर में यदि कोई अगर कोई बलड टेस्ट में या अन्य चीज़ों में कोई समस्याय उत्पन हो रही है तो उसका समय रहते हुए निवारण करना चाहिए लेकिन आज के समय में कौन इतना जादा अपने वेस्ट जीवन शैली से समय निकालता है सबके लिए काम प्रियोटी होती जा रही है और सेहत जो है वो सेकेंडरी होती जा रही है कोरोना के टाइम पे भी ये चीज लोगों के अंदर ये भाव जनरेट किया कि पहले शरीर है क्योंकि जीवन की तीनी एशनाएं बताई गई है पहली प्राण, दूसरी धन, फिर तीसरी जो है वो परलोग बताई गई है और बताया भी है आचारों ने कि यदी प्राण रहेगा तभी धन और परलोग की च्छाएं पूरती होंगी तो सबसे पहले हम लोगों को सब चीज का ध्यान छोड़ करके अपने शरीर की चिंता करनी चाहिए कोरोना टाइम पे जब लोगों को इस प्रकार की व्याधियों से ग्रसित हुए जिसमें लोगों के प्राण जाने की जो है वो नौबत आ गई तब लोग जो है इस के प्रती अपने सहत के प्रती काफी ज़्यादा सचेत हुए और उसके बाद से फिर जब उन्होंने ट्रीटमेंट खोजना शुरू किया तो उनको आईरवेद में इसका उपचार मिलना शुरू हुआ जो प्रिवेंटिव बेस पे बहुत ज़्यादा कारगर निकला जिससे लोगों को आईरवेद के प्रती आस्था बड़ी और उन्होंने जो इस पैथी को पहले भी अपनाना चाहते थे लेकिन कई विड़म बनाओं की वज़े से, कई धारणाओं की वज़े से उसको समझते नहीं थे वो समझ उनके अंदर डेवलेप हुई और उनके अंदर आईरवेद के प्रती जुकाओ बड़ा सर जिस तरह अभी देश प्रदेश में डेंगू का कहर देखने को मिल रहा है हर तरप हाहाकार मची हुई है तो कैसे लोग आईरवेद के नज़ा से इसका इलाज करें हाँ, डेंगू एक व्याधी है जो इसमें वेक्टर जो है वो मच्छर है अगर हम लोग कॉजिटिव फैक्टर देखे कोई भी बिमारी का ट्रीटमेंट जो है वो तब तक नहीं हो सकता जब तक उसके कारण का हम लोग निजात ना करें तो सबसे पहले तो हम लोगों को उसके कारणों से बचना है और उसका कारण जैसा सभी लोग जानते हैं कि एक प्रकार का मक्छर होता है जो जिसके काटने से ये व्याधी उत्पन होती है तो सबसे पहले तो समय समय पे भारत सरकार भी हम लोगों को जो है वो सुचित करती रहती है कि हम लोंगों को आसपास जल का जमाव नहीं होने देना चाहिए सुक्षटा का विशेश रूप से ध्यान रखना चाहिए और अन्ने चीजे जो उन्हों बता रही है उसका हमें पालन करना चाहिए यदि इन बातों का हम विशेश रूप से पालन करते हैं तो हम इस बीमारी से बस सकते हैं यदि ये बीमारी ग्रसित कर भी लेती है अपने चपेट में ले भी लेती है तो इसके सिंटम जैसे सब को पता है कि फीवर आना फीवर क्या रहता है कि इसका कभी तेज आता है कभी कम आता है और साथ में क्या है कि बॉडी में पेन होता है तो ऐसे में तुरंत किसी एक अनुभवी चिकितसक से परामर्ष लेना जरूर ले क्योंकि आज के समय में देख रहे हैं हम लोग कि यदि किसी को बुखार होता है तो सबसे पहला स्टप ट्रीटमेंट का उसका होता है यदि इस प्रकार की कोई समस्या आज के समय में आ रही है तो हमें एक अनुभवी चिकितसक से परामर्ष लेना चाहिए अपने स्वेम से घर पे ट्रीटमेंट लेने का प्रियास बिल्कुल नहीं करना चाहिए उसके बाद जब वो ट्रीटमेंट लेते हैं तो उनको समझ में आता है कि क्या ये व्याधी वाकई में जो है वो डेंगू है या अन्नकोई है क्योंकि इसके चिकनगुनिया से भी सिम्टम मिलते जुलते हैं दोनों में जो है वो जॉइंट स्पेन पाये जाता है तो ऐसे में हम लोगों को उसका त्वरित निजात पाने के लिए हम लोगों को जाना चाहिए चिकितसक के पास और उनसे परामर्श लेना चाहिए साथ ही में जो आईरवेद के परिपेक्ष से आपने पूछा आईरवेद के परिपेक्ष से हम लोगों को अपनी दिन्चर्या जो है और भोजन शैली जो है उस पे विशेश रूप से ध्यान रखना चाहिए जैसे किसी को जुर होता है बुखार होता है तो उसको सबसे पहले एक व्यक्ति के अंदर एक सेल्फ इम्मूनिटी रिस्पॉन्स होता है कि यदि वो अपने आहार विहा ठीक करता है तो उससे बुखार से निजात पा सकता है उसके लिए क्या आईरवेद में शब्द बताये गया है दीपन और पाचन बताये गया है यदि दीपन और पाचन अर्थात लगू आहार करना लगू आहार मतलब ऐसा नहीं है कि जो खाने में इजी हो ऐसा नहीं लगू आहर का तात्पर ये है कि जो सुपाच्च जो आसानी से पच जाए क्योंकि आयरवेद की जो कॉंसेप्ट है उसमें बताया गया है कि जिनको बुखार होता है उनकी जो अगनी है जो भोजन पचाने की छमता है वो छीन हो जाती है ऐसे में हम लोगों को ऐसा आहर करना चाहिए जो भोजन को सरलता से पचाले और उसको जादस जादा मेहनत ना करनी पड़े तो अगर हम लगू आहर का सेवन करते हैं साथ में जो आम रूप में देख भी रहे हैं पपीते के पत्ती का रस है और बक्री के दूद के अंदर ऐसे गुण पाए गया है जो प्लेटलेट्स को बढ़ाने में सहीयोग करते हैं लेकिन मैं फिर से ही बात कहूंगा कि बिना चिकित्सक के परामर्ष के इन चीजों का भी प्रयोग करना उचित नहीं है अईरवेट में जो इससे संबंधित बताये गया है कि यदि कोई व्याधी जादा दिन तक सेवन औशद काप ले रहे हैं तो उसके पीछे कारण क्या है वो क्यों नहीं कंट्रोल हो रही है बिना किसी कारण के जो है कोई व्याधी जो है वो रूप नहीं लेती है तो इसका मतलब है कि ऐसे कारणों का सेवन अभी भी किया जा रहा है पेशन्ट के दोरा जो उस फैक्टर को एग्रिगेट करने में सही होग कर रही है तो सबसे पहले तो हमें ये जानना चाहिए कि वो कौन से फैक्टर्स हैं जिनकी वज़े से व्याधी अग्रिगेट हो रही है जैसा कि आपने बताया कि आज के समय में जो है डायबिटीज है और भी अन है हाइपरटेंशन है तो डायबिटीज के लिए सीधे ये सुझाओ दे दिया जाता है या सुझाओ भी किसके दौरा जो उनके कलीग है जो उनके साथ वाले हैं कि आप आलू मत खाएए चावल मत खाएए इस प्रकार का मीठा मत खाएए किवल इन ही से जो है वो शुगर नहीं बढ़ती है शुगर बढ़ने का कारण जो है वो गुरु आहार है गुरु आहार ऐसे आहार जो पचने में भारी होते है क्योंकि डाइप्टिक पेशन्ट के डाइजेशन जो है वो वीक होता है इसलिए उनका बल का छे भी होने लगता है और साथ में क्या होता है कि उनके शरीर में वीकनेस और शरीर का जो वेट है वो लॉस होने लगता है तो ऐसे में ऐसे आहार का सेवन उनको विशेश रूप से करना चाहिए जिससे उनको अगनी पे जादा से जादा प्रभाव ना पड़े और एक नियमित दिन चर्या एक चिकिटसक के परामर से लेने से उनको इन बिमारियों से जल से जल जो है वो कंट्रोल में आ जाएंगी क्योंकि सारी बिमारिया जो है वो ठीक नहीं हो सकती आरिवेद में भी बताये गया है कि व्याधियां जो है वो सुक साथ्ऩ़ होती हैं जैसे वारेल फीवर हुआ कुछ दिं बाद अपने आप सोता ठीक हो जाती है ध्यान रखने पे उसके बाद पर क्रिच साथ होती हैं जो व्याधियां कुछ कठिनाई से साथ दे होती हैं जैसे समय डेंगू और स्टेज है अलग-अलग व्याधियों के और कुछ याप पे बताई गई हैं याप पे अर्थात कि जिनका जब तक आप ट्रीटमेंट लेते हैं जब तक आप परहेज करते हैं तब तक वो सही रहती हैं लेकिन जब उसका ठीक से दिन चर्या या रित्यू चर्या का पालन ना किया जाए तो वो समस्याएं बढ़ जाती है तो सर जैसे अब मौसम बदल रहा है ठंड आ रही है वो कहीं ना कहीं बीमारिया भी आ रही है तो अप आयूरवेद की दिर्ष्टी से क्या सुछाओ देना चाहेंगे हाँ ये बात बिल्कुल सही है आपकी कि जैसे जैसे मौसम बदल रहा है वैसे वैसे लोगों की बीमारियों की समस्या बढ़ती जा रही है क्योंकि ऐसा कहा भी गया है कि जैसे जैसे हम ने ने इन्वेंशन्स कर रहे हैं वैसे व्याधिया भी अपने ने ने इन्वेंशन्स कर रहे हैं और ऐसी व्याधियों के नाम आ रहे हैं जो नाम कभी सुने भी नहीं गये थे तो जैसे हम लोग अभी देख रहे हैं कि इस समय रितू परिवर्तन हो रहा है आज के परिवेश में देख रहे होंगे और उस हिसाब से आपका प्रश्ण बिल्कुल नया उचित है कि जिस प्रकार से रिदू का परिवर्तन हो रहा है उस प्रकार से हमें इस सीजन में क्या आहार विहार लेना चाहिए तो उसके हिसाब से जैसे अभी शीतलता बढ़ रही है तो एक मैं अपने पेशन्स को भी बोलता हूँ लेने के लिए एक लहसुन छीर पाक होता है लेकिन कुई भी एडवाईज देने से पहले मैं एक बार पुना आपसे बताऊंगा कि बिना किसी चिकित्सक के परामर्श के इनका सेवर नहीं करना चाहिए तो लेसुन छीर पाक क्या होता है कि बहुत सरलविधी है बनाने की और इसके गुर भी बहुत शीतरितु के अकॉर्डिंग आपके लिए बेनिफीशल होते है इसको बनाने का तरीका सिम्पल रहता है कि एक चमस देसी घी में आप जो है एक दो-चार दाने जो है वो जीरे के डालिए और लहसुन की छोटी-छोटी कलियां काट करके डालिए साथ में जो है जब ये थोड़ा सा भुन जाए थोड़ा सा रेडिश कलर हो जाए इसमें दूद डाल दीजे तो उसके बाद फिर जब वो थोड़ा बॉइल हो जाता है तो उसका सेवन करने से सुबह सुबह हम लोगों को ठंडर जो है वो थोड़ी कम भी लगती है साथ में जो धातूओं का पोशन है वो भी प्राप्त होता है और एक प्रिवेंटिव मेजरमेंट के थूँ हम लोग इस रितू में होने वाली अन्यव्यादियों से किसी न किसी इस तर पे बस सकते है मैं सबसे पहले तो धन्यवाद करना चाहूँगा कि वो आयर्वेद को इस मंच पर लेकर के आने का प्रियास किये और साथ में कि वो लोग जिस विदा से यहां पर कार कर रहे हैं उन सब को एप्रिशेट करना चाहूँगा और साथ ही में आप सभी को अच्छे स्वास्त की कामना करना चाहूँगा तो ये थे डॉक्टर श्री यस दूबे जिन्होंने तमाम जानकारिया दी आगे फिर होगी आप से मुलकात तब तक के लिए देखते रहे है प्राइम टीवी